गुड मॉर्निंग। आज के इस लेक्चर में आप सबका वेलकम है। आज हम टेंथ क्लास की ncert बुक का जो फर्स्ट चैप्टर है रियल नंबर्स, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो क्या है रियल नंबर्स? दुनिया भर के जो सारे नंबर्स हैं उन्हें रियल नंबर्स कहते हैं। कौन-कौन से? चाहे वो कोई भी प्लस वाली टर्म हो, चाहे कोई माइनस वाली हो, चाहे कोई पॉइंट वाली हो, चाहे कोई फ्रैक्शन हो, मान लीजिए थ्री बाय फाइव है, या कोई अंडर रूट वाली टर्म हो, या पावर जिसकी मर्जी पावर हो, थ्री हो या माइनस फाइव की पावर टू बाय फाइव हो, कोई भी टर्म दुनिया भर की हर टर्म को रियल नंबर कह देते हैं। ठीक है, अब हमारा इस नंबर्स को पढ़ने का क्या मकसद है? हमने अल्टीमेटली इसको पढ़कर दो चीज़ें सीखनी है, वो है H C F and L C M। ठीक है, अब कई मेथड ऐसे हैं जो सिर्फ एच सी एफ के बारे में बताते हैं और कई मेथड सिर्फ एल सी एम के बारे में बताते हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो इन दोनों के बारे में बताते हैं। हमने उनमें से सिर्फ तीन मेथड्स की बात करनी है जो आपके बुक में दिए गए हैं। पहला मेथड है Euclid division lemma, algorithm. ये ऐसा मेथड है जो सिर्फ हमें एच सी एफ को निकालना सिखाता है। ठीक है, दूसरा मेथड है मेरे पास fundamental theorem of arithmetic. Fundamental theorem of arithmetic ये सिर्फ एल सी एम के बारे में पढ़ना सिखाती है, एल सी एम को कैसे निकालना है उसके बारे में सिखाती है। थर्ड है, लास्ट है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। ये ऐसा मेथड है जो दोनों को निकालना सिखाता है, चाहे वो एच सी एफ हो चाहे वो एल सी एम हो, दोनों के बारे में बताता है। आज हम सबसे पहले इसके बारे में पढ़ेंगे क्या है Euclid division algorithm मेथड, यही आज हम पढ़ेंगे। जैसे कि आपको नाम से ही क्लियर है, कुछ डिवीजन से रिलेटेड है। ठीक है, और इसको जिसने बताया रिजल्ट को, उसको Euclid का नाम दे, उसका नाम था Euclid. ठीक है, algorithm क्या होता है? algorithm मतलब कुछ ऐसे स्टेप्स जिनको करके हम किसी भी क्वेश्चन का को सॉल्व कर सकते हैं, सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। algorithm मतलब कुछ स्टेप्स, सीरीज ऑफ स्टेप्स जिनको करके हम किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं।
अब हमारा मेन मुद्दा है कि ये क्या कहता है। हमने छोटी क्लासेस में डिवीजन करनी सीखी है। मान लीजिए मैं कोई भी दो नंबर ले लेती हूँ, ये ले लीजिए सिक्सटीन और एक नंबर मैंने ले लिया टू, ठीक है। अब कहता है सिक्सटीन को टू से डिवाइड कीजिए, तो चलिए हम डिवाइड कर लेते हैं। सिक्सटीन बड़ी टर्म को अंदर रखूंगी, छोटी को बाहर रखूंगी, है ना। तो डिवाइड किया। अब डिवाइड करने पर मेरे पास दो चीज़ें, दो नंबर और आएंगे, एक यहाँ पे लिखा जाएगा, एक जो नीचे रिमाइंडर आएगा। तो टू एट जा सिक्सटीन, रिमाइंडर कितना आ गया, ज़ीरो। अब इन चीज़ों को क्या कहते हैं, वैसे सबको पता है, फिर भी मैं एक बार क्लियर कर देती हूँ। क्या कहते हैं इसको, डिवाइज़र, यही कहते हैं ना। इसको क्या कहते हैं, सिक्सटीन को डिविडेंड, और इसको क्या कहते हैं हम, कोशंट, और नीचे वाला जो है बाकी बच जाता है, इसको क्या कहते हैं हम, रिमाइंडर। ये चार चीजें कहते हैं। आप सब ने ये छोटी क्लासेस में पढ़ी हुई हैं। अब हमने देखना है कि इन चारों का क्या रिश्ता है, ऐसा कौन सा रिलेशन या कनेक्शन है जो इन चारों को आपस में बांधे रखता है। क्या रिश्ता है देखें। अगर देखिए एक तरफ ये सिक्सटीन है, मैं इसको इधर लिख लेती हूँ और बराबर का निशान डालने लगी हूँ। क्या किसी और तरीके से भी सिक्सटीन आता है? तो अगर हम इसको और इसको आपस में मल्टीप्लाई करें, टू इंटू एट मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। अब एट टू जा सिक्सटीन। अब इसमें अगर मैं ये रिमाइंडर ऐड करूं प्लस ज़ीरो, तो एट टू जा सिक्सटीन प्लस ज़ीरो, सेम साइन है तो आंसर सिक्सटीन ही आ गया। तो दोनों आपस में बराबर आ गए ना। तो इसका मतलब इनका क्या रिश्ता है कि जो ये डिविडेंड है ये किसके बराबर है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए और बीच में ये रिमाइंडर जोड़ दीजिए। यहाँ पे तो रिमाइंडर ज़ीरो है, इस, इसकी वजह से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, पर जिन क्वेश्चंस में रिमाइंडर ज़ीरो के अलावा वन टू थ्री फोर कुछ भी होगा तब तो फर्क पड़ेगा ना। तो ये रिश्ता है इन चारों का। अब हमने इसी मेथड को, ये छोटी क्लासेस वाले डिवीजन मेथड को लेकर एचसीएफ सीखना कैसे करते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए सबसे पहले मैं एग्जाम्पल्स के थ्रू हम इसको सीख लेंगे, फिर हम इसको डिफाइन करेंगे मैथमेटिकली, ठीक है। तो मान लीजिए मेरा पहला क्वेश्चन है फाइंड एचसीएफ ऑफ, एक सिंपल सी मैं ले लेती हूँ twenty four and thirty, easy सा, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, फिर हम डिफिकल्ट बड़ी बड़ी टर्म्स लेंगे। अब इसमें 24 एंड 30 में हमने एचसीएफ फाइंड आउट करना है, तो हमेशा बड़ी टर्म अंदर रखनी है डिवाइड करते वक्त, 30 अंदर 24 बाहर। ये कोई बताएगा नहीं, हमने खुद सेल्फ अंडरस्टैंड करना है कि बड़ी टर्म को हमने अंदर रखना है, छोटी को बाहर।
अब 24 के टेबल पे 30 तो जाता ही नहीं, इसका मतलब 24 वन ज़ा 24, ठीक है। अब इसको माइनस किया, जीरो में से फोर नहीं सब्ट्रैक्ट होंगे तो वन कैरी करूंगी यहाँ पे और इसके ऊपर कट के कितना हो गया टू, तो टेन में से फोर गए सिक्स, टू में से टू गए जीरो, ये सिक्स बच गया। अब इसको इसी तरीके से लिखा जाए तो क्या आएगा, ये थर्टी बरा, बाहर बराबर ट्वेंटी फोर को वन से क्या करना है मल्टीप्लाई, twenty four into one plus यहाँ पे रिमाइंडर अब कितना बचा है सिक्स, तो प्लस। अब क्या देखें कि थर्टी बनता है, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स ऐड किया, अब दोनों के सेम साइन है तो ऐड करूंगी थर्टी, तो इधर थर्टी है, इसका मतलब हमारा आंसर सही है, ठीक है। अब आगे चलिए, अब क्या करना है, इसको अब जो रिमाइंडर बचा हमने उसको डिवाइजर बना लेना है और उसके अंदर डिविडेंड किसको बनाना है, ये जो टर्म थी डिवाइजर पहले वाला। अब सिक्स के टेबल पे ट्वेंटी फोर कितने नंबर पे जाता है, फोर पे, तो माइनस किया आंसर कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। तो अब इसका हम इसी तरह लिखे तो ये चीज बाहर लिखी जाएगी बराबर, पहले हमेशा यही लिखना है, यहाँ पे भी मैंने पहले यही लिखा था ना, तो पहले यही लिखेंगे, क्यों, क्योंकि ये दो चीजें हमें दी हुई हैं, ये दो चीजें यहाँ पे हमें दी हुई हैं ना, जो हमने चीजें फाइंड आउट की है वो कौन सी है, क्वोशंट एंड रिमाइंडर। यहाँ पे क्वोशंट एंड रिमाइंडर उन्हें बाद में लिखना है, तो यहाँ पे पहले लिखूंगी सिक्स इंटू ये जो है फोर प्लस जीरो। जब रिमाइंडर जीरो आ गया समझ लीजिए हमारा क्वेश्चन खत्म, ठीक है। अब इसका एच सी एफ कौन सा है मेरे पास, तो एच सी एफ आया मेरे पास जो लास्ट वाला डिवाइजर है सिक्स, जो लास्ट वाला डिवाइजर है सिक्स, ये हमारे पास एच सी एफ आ गया। किन किन नंबर्स का आया, ट्वेंटी फोर एंड थर्टी, ठीक है। तो ये मेरे पास आंसर आ गया, है ना इजी। ये हमने डिवीजन पहले सीखी हुई है ना, जो चीज छोटी क्लासेस में सीखी है उसी को लेकर हमने एच सी एफ सीख लिया, ठीक है। तो आपको लग रहा होगा कि ये तो इजी है क्योंकि हमने कुछ नया सीखा ही नहीं, बस एक नया नाम जरूर दिया है जिसका आपको पता नहीं था। इस सारे मेथड को क्या कहते हैं, Euclid division algorithm, ठीक है। और इससे सिर्फ हमें क्या सॉल्व करने को मिलता है, एच सी एफ। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आपको प्रॉपर क्लैरिटी हो जाएगी। दूसरा क्वेश्चन है मेरे पास, सॉल्व 867 एंड 255, ये क्वेश्चन है, ठीक है। सॉल्व मतलब इट्स एच सी एफ फाइंड आउट करना है, फाइंड इट्स एच सी एफ।
ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, 255 को बाहर रखेंगे और 867 को अंदर। अब 255 के टेबल पे पहले देखें, 255 टू ज़ा फाइव टू का टेन, फाइव टू का टेन और वन इलेवन, टू टू का फोर और वन फाइव, फाइव हंड्रेड टेन आ गया। थ्री पे करके देखें, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, थ्री टू का सिक्स और वन सेवन, ये जा रहा है तो इसका मतलब थ्री पे जाएगा सेवन सिक्सटी फाइव। अब माइनस किया तो कितना आंसर आ गया मेरे पास, सेवन में से फाइव गए टू, सिक्स में से सिक्स गए जीरो, एट में से सेवन गए वन। अब ये रिमाइंडर आ गया तो पहले इसका ऐसे लिखे तो क्या बना, इस चीज को बाहर लिखूंगी बराबर इसको पहले लिखूंगी, ठीक है, फिर मल्टीप्लाई किससे करना है, क्वोशंट से, प्लस रिमाइंडर कितना बचा वन जीरो टू। अब आगे इसको हमने अभी रिमाइंडर जीरो नहीं आया, जब जीरो आ गया तब हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, खत्म। तो वन हंड्रेड टू बाहर, अंदर कौन सा लेकर आऊंगी, ये टू फिफ्टी फाइव लिखना था, सॉरी टू फिफ्टी फाइव। अब इसको करें वन हंड्रेड टू के टेबल पे, टू पे कट मल्टीप्लाई करें, टू टू ज़ा फोर, टू जीरो ज़ा जीरो, टू वन ज़ा टू, तो टू पे गया टू जीरो फोर आ गया, माइनस किया फाइव में से फोर गए वन, फाइव में से जीरो गए फाइव, ये आ गया। अभी भी जीरो नहीं आया ना तो इसका मतलब मुझे आगे करना पड़ेगा, पर उससे पहले ऐसे लिख लें तो क्या बचा, टू फिफ्टी फाइव बराबर one zero two into two plus remainder कितना है फिफ्टी वन। अब ये फिफ्टी वन बाहर तो अंदर क्या आएगा वन जीरो टू। अब फिफ्टी वन के टेबल पे वन जीरो टू टू पे जाता है, टू वन टू, टू फाइव का टेन, तो इसका मतलब टू पे गया तो अब रिमाइंडर कितना आ गया जीरो। अब रिमाइंडर जीरो आ गया ना तो इसका मतलब मेरा ये क्वेश्चन क्या हो गया, खत्म। अब इसका वैसे लिखें वन जीरो टू बराबर फिफ्टी वन इंटू ये क्वोशंट प्लस ये जो है रिमाइंडर, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो रिमाइंडर आ गया, मतलब हमारा क्वेश्चन क्या हो गया, खत्म। अब अगर क्वेश्चन खत्म हो गया तो हमारा मेन मकसद H C F find out करना है। तो एच सी एफ कितना आया मेरे पास, जो लास्ट वाला डिवाइजर है, तो एच सी एफ कितना आया, H C F of eight sixty seven two fifty five is, ये जो लास्ट वाला डिवाइजर है क्या है, फिफ्टी वन, तो ये आंसर आ गया, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आपको इससे थोड़ी सी बड़ी टर्म का क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर हम मैथमेटिकली इसे डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन है find H C F of, question है मेरे पास टर्म है Six and three eight two two zero, ये क्वेश्चन है। अब हमने इसको करना है, तो चलिए बड़ी टर्म को अंदर रखें, थ्री एट टू टू ज़ीरो। तो ये हमने बड़ी टर्म अंदर रखी, छोटी टर्म बाहर रखी। तो अब इसको डिवाइड करेंगे। पहले हम देखें थ्री एट टू, ये टर्म वन नाइन्टी सिक्स पर जाती है, तो वन नाइन्टी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन और वन नाइनटीन, टू वन ज़ा टू और वन थ्री, थ्री नाइन्टी टू हो गया। ये तो जाता ही नहीं, इसका मतलब वन पे डिवाइड करें, वन नाइन्टी सिक्स आ गया। अब माइनस करें, टू ट्वेल्व में से सिक्स गए सिक्स, ऊपर आ गया सेवन, सेवनटीन में से नाइन गए तो कितना हो गया मेरे पास, सेवनटीन में से मैंने क्या करना है नाइन, तो एट आ गया, फिर ऊपर गया टू, टू में से वन गए वन, ठीक है। अब ये, अब ये तो जाएगा नहीं। अब आप कहोगे कि इसको ऐसे करें, ऐसे अभी नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि मैंने पूरी टर्म यहाँ पे डिवाइड नहीं करी है। पहले हम सम्स में पूरी टर्म करते थे, तब जो रिमाइंडर बच जाता था वो उसको डिवाइजर बना लेते थे। अब यहाँ पे तो हमने पूरी टर्म डिवाइड करी नहीं, हमने तो सिर्फ पहली तीन टर्म्स ली थी, तो इसका मतलब पहले हम इसको पूरा डिवाइड करेंगे। तो वन एटी सिक्स के आगे अब कौन सी टर्म उतारेंगे, टू, ठीक है। तो ये वन नाइन्टी सिक्स अब कितने पे जाएगा, नाइन से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन और फाइव एट्टी सिक्स, नाइन वन ज़ा नाइन और एट कितने हो गए सेवनटीन, तो वन सेवन सिक्स फोर जा रहा है, तो नाइन पे गया वन सेवन सिक्स फोर, ट्वेल्व में से फोर गए एट, ऊपर आ गया फाइव, फाइव में से एट, फिफ्टीन में से सिक्स गए नाइन, ऊपर आ गया सेवन, सेवन में से सेवन गए जीरो, वन में से वन गए जीरो। अब ये नाइन एट आ गया। अभी भी हमारे पास वन टर्म बची हुई है, तो जब तक ये पूरी टर्म डिवाइड नहीं होती तब तक नहीं हम आगे जाएंगे। अब ये गया जीरो उतार ली, तो वन नाइन्टी सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करूँ, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और three forty six, forty seven, forty eight, five one ज़ा फाइव और फोर नाइन, तो ये तो सीधा फाइव पे ही चला गया, कितना आ गया नाइन एटी। तो देखा आपने कि जब हमने इसको इससे डिवाइड किया तो इसका ऑलरेडी रिमाइंडर जीरो आ गया। तो अब इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको बाहर, ठीक है, ये टू एक्स्ट्रा लिखा गया, एक बार दोबारा से लिखती हूँ, थ्री एट टू टू जीरो बराबर का निशान, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, लिखने वक्त पहले ये टर्म मल्टीप्लाई ये टर्म प्लस रिमाइंडर कितना बचा मेरे पास जीरो। अब पहली बार डिवाइड करने पर मेरे पास रिमाइंडर जीरो आ गया ना, तो मेरा यहीं पे क्वेश्चन खत्म हो गया। तो इसका मतलब अब एच सी एफ कितना आया मेरे पास ऑफ वन नाइन्टी सिक्स एंड थ्री एट टू टू जीरो का वन नाइन्टी सिक्स, यही रिमाइंडर हो गया, एच सी एफ हो गया मेरे पास, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया।
बस ये ध्यान रखना है कि अगर बड़ी ज़्यादा बड़ी टर्म आ रही है और डिवाइजर जिसके साथ हमने डिवाइड करना है वो छोटा है, तो पहले हमने पूरी डिवाइड कर लेनी है। ये नहीं कि अगर तीन टर्म्स को डिवाइड करके जो रिमाइंडर आ गया उसी से ही आगे कर लेना है, नहीं, पूरी टर्म डिवाइड होकर जो रिमाइंडर आएगा। यहाँ पे हमारे पास ये दोनों थ्री थ्री वाली होती थी, इसलिए पूरी की पूरी टर्म डिवाइड हो जाती थी। यहाँ पे नहीं हुई, इसीलिए हमें पहले पूरी डिवाइड करनी पड़ी। अब डिवाइड करने के बाद मेरे पास सीधा ही रिमाइंडर जीरो आ गया तो मेरा काम खत्म। अगर नहीं आता तब हम ये वाला प्रोसीजर करते हैं जो हम पिछले क्वेश्चंस में करते हैं, ठीक है। तो देखा आपने अब एचसीएफ इस Euclid division algorithm से कैसे फाइंड आउट करनी है, है ना इजी। हमने पहले ये डिवीजन मेथड तो सीखा हुआ है, बस अब हमें एक रिलेशन पता चला चल गया कि इन चीजों में एक क्या रिलेशन है, डिवीजन, डिविडेंड, क्वोशंट और रिमाइंडर में आपस में क्या रिलेशन है, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं, Euclid division algorithm. अब हम इसको डिफाइन करने लगे हैं मैथमेटिकली। तो कैसे है definition of Euclid division algorithm. Algorithm मैंने पहले ही बताया कि कुछ स्टेप्स जिसको लेकर हम किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्या है डिवीजन ऑफ algorithm? कहता given two integers, positive integers, ठीक है, given two positive integers A and B, there exist. अब there exist को मैं इंग्लिश में भी लिख सकती हूँ और इसका मैथमेटिकल सिंबल ऐसे है, ठीक है। There exist two unique integers, unique मतलब इकलौते, वैसा और नहीं आएंगे, integers Q and R. Q का मतलब क्वोशंट, आर का मतलब रिमाइंडर। क्वोशंट ये वाला, ठीक है, क्वोशंट का मतलब क्यू से स्टार्ट होता है इसलिए क्यू, रिमाइंडर आर से स्टार्ट होता है ये वाला, तो उसे रिमाइंडर आर से लिख दिया। सच that, ताकि इनमें क्या रिश्ता था, जो डिविडेंड था, अब यहाँ पे ए डिविडेंड है तो उसको बाहर रखेंगे, बी क्या है ये वाला, पहले क्वोशंट बाद में लिखते थे, प्लस क्या लिखते थे आर, ऐसे ही होता था ए बी क्यू और बीच में क्या आता था आर। अब आर की क्या खासियत है, आर क्या है, या तो वो जीरो होगा रिमाइंडर, या तो हमारे पास जीरो आता था इसीलिए हमने बराबर डाला है, या रिमाइंडर जीरो से बड़ा आता था। यहाँ पे हमें या तो दो चार पाँच कुछ आता था, माइनस वाली रिमाइंडर तो कभी नहीं आया ना और ना ही कभी आएगा, तो इसका मतलब रिमाइंडर हमेशा या तो जीरो से बड़ा या बराबर होता था।
पर बी से क्या होता था, छोटा। मतलब जब भी हम यहाँ पे डिवाइड करके हमारे पास रिमाइंडर आता है, जैसे यहाँ पे रिमाइंडर आया, ये हमेशा इससे तो छोटा ही रहा है ना। यहाँ पे भी जो भी रिमाइंडर आया इस वाले से तो हमेशा क्या होता था, छोटा। अगर सेम हुआ, मान लीजिए मैं यहाँ पे एक डिवाइड करती हूँ, मान लीजिए मेरे पास सिक्स है, इसको डिवाइड किया फाइव से, ठीक है, अब फाइव से सॉरी सेवन से करते हैं तो इसको डिवाइड किया थ्री टू ज़ा सिक्स, वन बच गया। ये रिमाइंडर अब इससे छोटा है ना। अगर मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे आ गया थ्री, अगर सेम भी आ गया तो मैं इसको फिर थ्री के टेबल पे वन पे डिवाइड कर सकती हूँ ना। इसका मतलब हर हाल में हमारी डिवीजन कब खत्म होती है, जब रिमाइंडर या तो ज़ीरो हो या इससे क्या हो, छोटा नंबर। तो यही लिखा है यहाँ पे, छोट डिवाइजर बी है ना, तो वही लिखा है रिमाइंडर क्या है आर, या तो वो ज़ीरो हो या वो इससे क्या हो, छोटा। इसका मतलब ये चीज़ बड़ी, ये चीज़ छोटी, ठीक है। ये है मैथमेटिकल डेफिनेशन। वही लिखा है कि कोई भी दो पॉजिटिव इंटीजर्स, अब हमने जो भी अभी तक क्वेश्चन किए ये हमेशा पॉजिटिव ही होने चाहिए। यहाँ पे भी जो क्वेश्चन किया ट्वेंटी फोर थर्टी पॉजिटिव थे ना, नेगेटिव तो कोई नंबर नहीं था। तो ये जो है Euclid lemma ये हमेशा पॉजिटिव पर ही लगेगा, ठीक है। अब आपने इससे रिलेटेड क्वेश्चन करने, क्वेश्चंस करने हैं। वन पॉइंट वन एक्सरसाइज से रिलेटेड है ये, ठीक है। टेंथ क्लास की ncert की फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज वन पॉइंट वन, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कीजिएगा। Thank you, have a nice day.